इस वीडियो में हम जानेंगे ऋण का english meaning क्या होता है। ऋण का english meaning होता है लोन, डेप्ट, माइनस और इंडेप्टेडनेस। आइए इसे हम एग्जाम्पल से समझते हैं। Example, I have taken a loan of five lakh rupees from the bank. यहाँ लोन का मतलब है ऋण। उदाहरण, मैंने बैंक से पाँच लाख रुपए ऋण में लिए हैं। इसी के साथ इस वीडियो में बस इतना ही। अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कैश का Hindi meaning क्या होता है। Thank you.